जितने भी हमारे फर्स्ट ईयर के डियर स्टूडेंट हैं, तो आपको पता है कि इससे पहले हम बायो साइंस का, ठीक है, इससे पहले जो है हम आपके लिए बिहेवियर साइंस का और इससे पहले फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का, तीनों सब्जेक्ट का फर्स्ट ईयर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दे चुके हैं। और my dear, मैं ये आपको कहता हूँ कि मैं जितना भी आपको तीनों सब्जेक्ट में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिया हूँ, उतना का अगर आप सिर्फ तैयारी कर लेते हैं बचे हुए जितने भी समय है, 2 महीना 3 महीना, तो आपका कल्याण हो जाने वाला है। समझ गए? जितना समय है, मैं आपको आज ये last subject community health nursing आपका बच गया था, उसका भी आज दे रहा हूँ। तो अब से जिनका भी एग्ज़ाम होने वाला है, चाहे वो पंजाब में हो चाहे झारखंड में हो, जिनका भी फरवरी मार्च में एग्ज़ाम होने वाला है बिहार में, उन लोगों का जो है 1-2 महीना आपके पास समय है। आप लोग जो है इस चारों सब्जेक्ट के जो 50-55 हमने क्वेश्चन दिया है सभी सब्जेक्ट में, इसको रगड़ डालिए, दिन रात पढ़िए, मेहनत करके इसको रगड़ जाइए। ये मैं आपको 100% आश्वस्त कराता हूं कि अगर मेरे द्वारा दिए गए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो सभी राज्य के लिए इम्पोर्टेंट है 2022 से 23 के लिए, अगर आप इसका कंप्लीट तैयारी कर लेते हैं तो आपका जो है 80 से 90% नंबर आ जाएगा, बशर्ते आप बढ़िया से लिखेंगे तो, ठीक है। क्योंकि बहुत लोग जो है क्वेश्चन आ जाता है यहीं से, लेकिन लिख नहीं पाते हैं, तो वहाँ पे नंबर नहीं मिलेगा। तो बढ़िया से तैयारी कीजिए, सभी क्वेश्चन यहीं से रहेगा। चलिए आज Community Health Nursing का जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन 2022 से 23 के लिए देख लेते हैं और शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन। और मैं फिर से एक बार बता देता हूं कि सभी स्टेट के लिए यह क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, किसी एक स्टेट के लिए नहीं बता रहे हैं, ठीक है। तो लॉन्ग क्वेश्चन पहले हम लोग देखेंगे लॉन्ग क्वेश्चन को। तो चलिए community health nursing GNM first year के लॉन्ग क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछेगा कि टीकाकरण सारणी के बारे में बताइए और 0 से 5 वर्ष, ठीक है, कभी कभी 0 से 1 वर्ष पूछ लेता है, कभी कभी 0 से 16 वर्ष जो कंप्लीट टीकाकरण सारणी होता है पूछ लेता है। तो अगर आप 0 से लेकर 16 वर्ष तक याद कर लेते हैं तो आपसे 0 से 1 पूछे, 0 से 5 पूछे या 0 से 16 पूछे, सब आ जाएगा इसी के अंदर में, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन हो गया, जो कि हम प्रॉपर इम्यूनाइजेशन का एक वीडियो ही दे चुके हैं, ठीक है। अब आगे है स्वास्थ्य शिक्षा के कौन से उद्देश्य है, ठीक है ना, हेल्थ एजुकेशन का क्या पर्पज है, इनके विभिन्न विधियों के बारे में जो है बताना है। मतलब किन किन विधियों के जरिए हम स्वास्थ्य शिक्षा लोगों में दे सकते हैं, इन विधि को, मेथड्स को बताना है। तो ये हो गया, ठीक है। और इसी में एक क्वेश्चन आपका अलग से पूछता है कि स्वास्थ्य शिक्षा के सिद्धांत के प्रिंसिपल ऑफ हेल्थ एजुकेशन, जिसको आपको मैंने आगे दिया है, समझ गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राइमरी हेल्थ केयर क्या होता है, प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल क्या होता है, इसके घटक एलिमेंट के बारे में बताना है और प्राइमरी हेल्थ केयर में नर्स की क्या भूमिका है वर्णन करें। यानी एक एक क्वेश्चन, दूसरा एक क्वेश्चन, तीसरा एक क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन में ऐसे ही जोड़ जोड़ कर प्रश्न को पूछता है, समझ गए। तो आपको क्लियर करना पड़ेगा। आगे है कुपोषण से होने वाला 5 बीमारी के नाम लिखना है और इनके रोकथाम कैसे आप करेंगे, रोकथाम विभिन्न पांचों बीमारी को रोकथाम कैसे करेंगे वो बताना है, ठीक है। आगे है परिवार नियोजन से आप क्या समझते हो, ठीक है, लिखना है फैमिली प्लानिंग के बारे में, कौन कौन सी विधियां हैं विधि को लिखना है और अस्थायी विधि के बारे में विस्तृत से वर्णन करना है। देखिए कभी अस्थायी विधि के बारे में पूछ देता है, कभी अस्थायी के बारे में पूछ देगा, तो आपको अस्थायी और अस्थायी दोनों के बारे में पढ़ लेना है डिटेल से, ठीक है। <clears throat> आगे है अब यहाँ पे स्कूल हेल्थ सर्विस या स्कूल हेल्थ सेवा, जिसे स्कूल स्वास्थ्य सेवा कहते हैं, इसके क्या उद्देश्य है एवं स्कूल हेल्थ प्रोग्राम में एक सामुदायिक नर्स की क्या भूमिका है, भूमिका को बताना है कम्युनिटी हेल्थ नर्स के स्कूल प्रोग्राम में, ठीक है। आगे है गृह मुलाकात के क्या उद्देश्य है और इनके सिद्धांतों के बारे में बताना है, तो ये भी एक क्वेश्चन लॉन्ग में बनता है। <clears throat> आगे है अब देखिए परिवार नियोजन के सारा चीज़ वही रहेगा, सिर्फ कभी अस्थायी पूछ लेगा, कभी अस्थायी विधि के बारे में पूछेगा, तो आपको अस्थायी और अस्थायी दोनों के बारे में क्लियर कर लेना है एक ही क्वेश्चन में, समझ गए। आगे है कम्युनिटी हेल्थ नर्स के कार्यों का वर्णन करना है। कम्युनिटी हेल्थ नर्स के क्या क्या काम है, टीकाकरण देना, समुचित देखभाल करना, ठीक है, रोगों से रोकथाम करना, लोगों में स्वास्थ्य शिक्षा देना, ठीक है, यही सब ना कार्य है। तो इन सभी कार्यों को जो है आपको वर्णन करना है, ठीक है, और उसके डिटेल्स में लिखना है। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के प्रोसेस चरण को बताना है। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग हो या नॉर्मल नर्स हो, उसका 5 चरण ही होता है। पांचों चरण के बारे में आपको डिस्क्राइब करना है, फंडामेंटल में भी, यहाँ भी, ठीक है। विटामिन के वर्गीकरण और इनके स्रोत लिखना है, पढ़ा चुके हैं विटामिन का वर्गीकरण। आगे है स्वास्थ्य शिक्षा को परिभाषित करें और स्वास्थ्य शिक्षा के कौन कौन से क्षेत्र है, स्कोप है, उसका वर्णन करना है, ठीक है। <clears throat> आगे है संप्रेषण, कम्युनिकेशन और यह कितने प्रकार के होते हैं, इसके कौन कौन से तत्व घटक होते हैं कम्युनिकेशन का, इसको जो है आपको बताना है, ओके। आगे चलिए, आगे कहता है समुदाय को परिभाषित करें, समुदाय के नर्सिंग सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिटी नर्सिंग, सामुदायिक नर्सिंग के सिद्धांत को बताएं और सामुदायिक नर्सिंग में नर्स के भूमिका क्या होते हैं, इस भूमिका को आपको वर्णन करना है, ठीक है।
ये हो गया। आगे है पोषण की स्थिति से क्या तात्पर्य है, न्यूट्रिशनल स्टेटस से क्या समझते हैं, पोषण के स्थिति से क्या समझते हैं, आपको बताना है लॉन्ग क्वेश्चन में। भोजन बनाने के विभिन्न विधियों के मेथड ऑफ कुकिंग, भोजन पकाने के विभिन्न विधियों के बारे में बताना है। राष्ट्रीय कार्यक्रम के संक्षिप्त में वर्णन करना है और इसमें सामुदायिक नर्स की क्या भूमिका होती है एक कार्यक्रम में, उस जो है भूमिकाओं को भी स्पष्ट करना है। ओके, अगर आप चाहते हैं सभी क्वेश्चन को आप खुद से देखें, खुद से पढ़ें, समझें एक बार क्वेश्चन को, तो आपको ये सारे क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। nursinggyan.com पर जाकर आप इन सारे क्वेश्चनों को देख पाएंगे। ओके, भोजन संरक्षण या परिरक्षण क्या है, भोजन परिरक्षण के व्यावसायिक विधियों को वर्णन करना है, ठीक है। मतलब भोजन को कैसे सड़ने गलने से बचाते हैं या क्या होता है और कौन कौन से विधि से हम जो है भोजन को सुरक्षित रख सकते हैं, विधि को वर्णन करना है, ठीक है। तो ये हो गया। आगे है विभिन्न प्रकार के रूपांतरित आहार का वर्गीकरण करना है, मतलब आहार जो डाइट होता है उसके हम कितने तरह से आहार को मॉडिफाई कर सकते हैं या एक रोगी के लिए किन किन तरह के भोजन को हम लोग मॉडिफाई करके देते हैं, उसको वर्णन करना है। आगे है पोषण एनीमिया या रक्ताल्पता के कारण, लक्षण व उपचार के बारे में लिखें, यानी न्यूट्रिशनल एनीमिया के बारे में आपको बताना है, ठीक है। आगे है मरास्मस रोग के कारण, लक्षण व नर्सिंग प्रबंध को समझाना है। Describe cause and symptoms and nursing management of marasmus disease. Okay, अब एक यहाँ पे और क्वेश्चन है, जनपादिक रोग विज्ञान या इसी को एपिडेमियोलॉजी को परिभाषित करना है, इसके उद्देश्य बताना है, ठीक है। जनपादिक रोग विज्ञान त्रयी क्या है, इसके कारक, परपोषी व वातावरणीय घटकों का वर्णन करना है। तो एपिडेमियोलॉजी, इसके एलिमेंट और इसके जो है एजेंट, होस्ट और इन्वायरमेंटल है, इसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है, इसके क्या उद्देश्य होते हैं उसको बताना है। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र क्या है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से क्या कार्य है यहाँ पे, और इसके स्टाफ सदस्य को लिखना है, यानी स्टाफ पैटर्न को बनाना है। PHC पर कौन कौन से स्टाफ होते हैं इसको बताना है, कितने होते हैं, ठीक है। ये हो गया। एक और क्वेश्चन यहाँ पे है, वायु प्रदूषण क्या है, कारण क्या होते हैं इसके, वायु प्रदूषण से स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ते हैं, उसको आपको डिटेल से बताना है वायु प्रदूषण के। लास्ट लॉन्ग क्वेश्चन है, मच्छर जनित होने वाला बीमारियों की सूची बनाना है और किसी एक बीमारी जैसे डेंगू, मलेरिया, ठीक है ना, किसी एक बीमारी पर जो है आपको क्या करना है, विस्तृत से लिख देना है, अगर ये क्वेश्चन आपको इस प्रकार से पूछता है तो। समझ गए। चलिए, तो ये हो गया। अब यहाँ पे मैंने आपको बता दिया लॉन्ग क्वेश्चन समाप्त। लॉन्ग क्वेश्चन जो है आपको इतना बनता था, ठीक है। तो अभी जो आपने देखा आपको यहाँ पे मिला कितने, 25 लॉन्ग क्वेश्चन मिला। अब बताइए, अगर आप Community Health Nursing में फर्स्ट में अगर आप 25 लॉन्ग क्वेश्चन को आप तैयारी नहीं कर पाते हैं, मैं मानता हूँ लॉन्ग क्वेश्चन में मैंने एक क्वेश्चन में 3-3 क्वेश्चन दिया, 2-2 क्वेश्चन दिया, तो एग्जाम में कौन सा आपको एक में एक ही क्वेश्चन पूछेगा? ऐसा नहीं होता है। एग्जाम में भी आपको लॉन्ग क्वेश्चन में 2 और 3 क्वेश्चन ही जोड़ जोड़ के देता है, तब जाके एक क्वेश्चन लॉन्ग रहता है। तो उसी प्रकार से हमने भी दिया है, तो आपको उस प्रकार से मैंने 25 क्वेश्चन दिया, ठीक है। अब अगर आप 25 क्वेश्चन अगर नहीं कंप्लीट कर पा रहे हैं तो फिर लानत है आप पर इस पढ़ाई करने का, फिर कोई मतलब नहीं बनता है, नहीं पढ़िए फिर, समझ रहे हैं। बहुत लोग कहेंगे कि आप तो नाम के लिए 25 क्वेश्चन दिए हैं, इसमें तो 50 क्वेश्चन हो गया। बिल्कुल हम ही नहीं 50 क्वेश्चन बना रहे हैं। जब आप एग्जाम में भी जाइएगा तो आपको लॉन्ग क्वेश्चन इसी प्रकार से मिलेगा, जहाँ पे आपको दे देगा कि आप क्वेश्चन नंबर 5वां, इसमें ए नंबर में एक क्वेश्चन, बी में एक क्वेश्चन और सी में एक क्वेश्चन, आपको तीनों का जवाब दीजिएगा, तब जाके 15 नंबर का रहेगा तो 15 और 10 का रहेगा तो 10 नंबर मिलेगा, समझ गए। ऐसे काम नहीं होता है। तो आपको जिस प्रकार से एग्जाम में रहता है उसी प्रकार से हमने भी क्वेश्चन दिया है, ताकि आपको अंदर प्रैक्टिस बने कि किस प्रकार से लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में, समझ रहे हैं। आगे है शॉर्ट क्वेश्चन, अब हमारे पास है लॉन्ग तो देख लिए कि 25 है, आप लोगों को इसको कंप्लीट करना है, जैसे भी कीजिए नहीं कीजिए आपकी मन है, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन में है, कहता है डायमेंशन ऑफ हेल्थ, स्वास्थ्य के विभिन्न आयाम के बारे में लिखना है, एक क्वेश्चन हुआ। बैलेंस डाइट के बारे में बताना है, यानी संतुलित आहार के बारे में। पानी से फैलने वाला कौन कौन से रोग है उसके बारे में आपको लिखना होगा, ठीक है। ऑडियो विजुअल एड्स और उसके कौन कौन से प्रकार है उसको बताना पड़ेगा। PEM protein energy malnutrition के बारे में आपको बताना हो सकता है, ठीक है। भोजन पकाने के क्या सिद्धांत है, क्यों भोजन पकाते हैं, कैसे पकाना चाहिए, उसके सिद्धांत बताना है। टीबी और उससे कैसे बचे जा सकते हैं, इसको आपको लिखना होगा। रैपिड सैंड फिल्ट्रेशन के बारे में आप बताना होगा, जिससे हम लोग क्या कहते हैं, स्लो रैपिड सैंड फिल्ट्रेशन, जिसे यांत्रिक फिल्ट्रेशन भी कहते हैं। आगे है यहाँ पे सामुदायिक स्वास्थ्य नर्स के परामर्शदाता के रूप में भूमिका बताना है, यानी role of nurse as a counsellor, समझ गए ना। रिकॉर्ड के प्रकार बताना है कि रिकॉर्ड के कौन कौन से प्रकार होते हैं, ठीक है। अब मैंने ऊपर आपको बताया था कि हेल्थ एजुकेशन का तो एक तो विधि पूछ ही लेगा कि कितने तरीके से स्वास्थ्य शिक्षा दिए जा सकते हैं, उसका परिभाषा रहेगा और उद्देश्य रहेगा कि क्यों हेल्थ एजुकेशन क्यों दिया जाता है लोगों को स्वास्थ्य में, ठीक है ना। ये हो गया। एक क्वेश्चन आपसे और बनेगा कि स्वास्थ्य शिक्षा के क्या प्रिंसिपल है, क्या सिद्धांत है, बताइए। तो मैंने इसको अलग दे दिया, शॉर्ट में अलग भी पूछ सकता है। नर्स के लिए जो है पोषण का अध्ययन क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों इम्पोर्टेंस है जानना न्यूट्रिशन को एक नर्स के लिए आपको डिस्क्राइब करना है। अब नर्स एक पोषण के बारे में नहीं जान पाएगी तो लोगों को क्या पोषण के बारे में बताएगी, इसीलिए महत्व है जानना, उसको अच्छे से लिखना है। रोग की रोकथाम के कितने स्तर है, प्रिवेंशन लेवल कितने हैं डिजीज के बताना है। समुदाय में हम छोटे छोटे बीमारियों का प्रबंध कैसे करते हैं उसको जो है हमको यहाँ पे बनाना है, ठीक है।
सब पढ़ा चुके हैं। पारिवारिक स्वास्थ्य देखभाल, फैमिली हेल्थ केयर सर्विस के बारे में बताना है, समझ गए। आगे है पाश्चुराइजेशन, जिसे निर्जीवाणुकरण भी कहते हैं, इसके बारे में बताना है 5 नंबर। अब कहता है BMR basal metabolic rate को कौन कौन से कारक है जो प्रभावित करता है, पढ़ा चुके हैं। लिंग कारक, वातावरण, समझ गए, ये सब। विटामिन ए के बारे में डिटेल से लिखना है, जैसे विटामिन ए से क्या होता है, क्या कमी से क्या होता है, ठीक है ना, कहाँ से मिलता है, समझ गए। विटामिन ए जो है किन किन स्रोतों से ले सकते हैं। आगे क्वेश्चन है पोषण, जो आहार हम लोग लेते हैं भोजन, उसको प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक है, न्यूट्रिशन इफेक्टिव, ठीक है। WHO के बारे में पूछा जा सकता है, integrated child development scheme ICDS के बारे में पूछा जा सकता है 5 नंबर में। यूनिसेफ के बारे में भी पूछा जा सकता है, समझ गए। तो तीनों जो ऑर्गेनाइजेशन है अच्छे से याद कर लीजिएगा। वेंटिलेशन एंड इट्स टाइप्स के बारे में पूछा जा सकता है, संवातन और इसके प्रकार के बारे में, ठीक है। आगे है जल प्रदूषण और जल प्रदूषण के क्या कारण है, बताना है इसको, ठीक है। आगे है रेफरल में नर्स की क्या भूमिका होती है, किसी पेशेंट को आगे रेफर करने में नर्स की भूमिका को बताना है। बैग तकनीक के बारे में बताना है। क्लिनिक और इसके उद्देश्य व प्रकार को भी बताना है कि क्लिनिक का क्या उद्देश्य है, कितने प्रकार के होता है। JSY के बारे में, जननी सुरक्षा योजना के बारे में बताना आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अंडर 5 क्लिनिक के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, तो ये भी बताना है। और यहाँ पे आता है शीत श्रृंखला, कोल्ड चेन के बारे में भी पूछा जा सकता है आपसे 5 नंबर में। एंड यहाँ पे है रिपोर्ट एंड it's principal, यानी रिपोर्ट क्या है, रिपोर्ट लिखने के क्या सिद्धांत है, इसके बारे में पूछा जा सकता है आपसे 5 नंबर में। एंड लास्ट है शॉर्ट क्वेश्चन, कहेगा कि एड्स क्या है, एड्स के रोकथाम आप कैसे करेंगे बताइए, तो इसको भी बताना पड़ेगा। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन समाप्त। ओके, तो इस प्रकार से मैंने 25 जो है लॉन्ग क्वेश्चन और यहाँ पे 25 मैंने लॉन्ग क्वेश्चन आपको बता दिया और 30 के आसपास मैंने आपको शॉर्ट क्वेश्चन बता दिया। इस हिसाब से कुल मिला के आपको 55 के आसपास, 55-57 जो है आपको टोटल क्वेश्चन कंप्लीट करना है Community Health Nursing में। अगर आप इतना क्वेश्चन जो हम अभी दिए हैं 50-60 के बीच में, इतना अगर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका Community Health Nursing बहुत ही बेहतर जाएगा, समझ गए। आगे चलिए, अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित का अंतर बताए। हो सकता है किसी किसी साल अंतर स्पष्ट करने वाला भी पूछ लेता है, तो चलिए देख लीजिए। पहला है सिक टेस्ट और डिक टेस्ट के बारे में अंतर बताना है। एक्टिव इम्यूनिटी, पैसिव इम्यूनिटी दोनों के बारे में पढ़ा चुके हैं। एंटीबायोटिक्स और एंटीजन, इसके बारे में अंतर। डिसइंफेक्शन, स्टरलाइजेशन, इसके बारे में भी अंतर बता चुके हैं। इंसिनरेशन, क्लोरिनेशन, इसके बारे में भी अंतर पढ़ा चुके हैं। Institutional nursing, community health nursing दोनों के बारे में पढ़ा चुके हैं, अंतर पूछा जा सकता है।
उथला कुआं और गहरा कुआं दोनों के बारे में अंतर पूछा जा सकता है, आपको भी बताना है। श्यामपट्ट और बुलेटिन में क्या, ब्लैक बोर्ड और बुलेटिन बोर्ड में क्या अंतर है, ये भी पूछा जा सकता है। भोजन संदूषण और खाद्य अपमिश्रण, फूड कंटामिनेशन और एडल्ट्रेशन में क्या अंतर है, ये भी पूछा जा सकता है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो आपको मैंने अंतर डिफरेंस वाला भी क्वेश्चन मैंने दे दिया कि अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आपको तैयार करके पहले से ही जाना है, समझ गए। तो इस प्रकार से मैंने आपको जो है बता दिया इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये सारा के सारा क्वेश्चन nursinggyan.com पर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ मिल जाएगा, या गूगल में जाके nursinggyan.com search करके डायरेक्टली आप वहाँ से देख सकते हैं। GNM first year के CHN 1 में QB और आपका QB and जो डिफिनेशन वाला है उसमें आपको यह मिल जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। और आपका यहाँ पे चारों सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे चुके हैं, तो आपको अब पढ़ाई करना है, सिर्फ वही क्वेश्चन तैयार कीजिए जो मैं दिए हैं चारों सब्जेक्ट में। आपके पास जितना भी समय है, अगर आपके स्टेट में एग्जाम डेट आ चुके हैं तो रगड़ना शुरू कर दीजिए इस सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। अगर नहीं आए हैं तो फिर भी रगड़ना शुरू कर दीजिए, तो आपके पास और ज़्यादा समय है तो और बेहतर तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा।